Hello friends, welcome to A twenty four knowledge A official YouTube channel. आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे IGCAR Indira Gandhi Centre for Atomic Research, Indira Gandhi परमाणु अनुसंधान केंद्र का जो नोटिफिकेशन यहाँ पर वेरियस पोस्ट के लिए इनवाइट किया गया है, इसका फॉर्म आप मोबाइल से कैसे फिल कर सकते हैं, इसके बारे में हम बात करेंगे इस वीडियो में। तो फ्रेंड्स, इसके फॉर्म फिलअप का वीडियो पीसी से मींस कंप्यूटर से आप कैसे फिल कर सकते हैं, ये हमने पहले ही अपलोड कर दिया है। कई कैंडिडेट को यहाँ पर प्रॉब्लम आ रही है कि आप इसे मोबाइल से नहीं फिल कर पा रहे हैं, तो उसके बारे में हम बात करने वाले हैं इस वीडियो में। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर इस वैकेंसी से रिलेटेड जानकारी jobrasta डॉट कॉम पर मिल जाएंगी। साथ में फ्रेंड्स, जो ये पोर्टल है ये आपका ओपन होगा पफिन ब्राउजर में। अगर आपके पास ये ब्राउजर नहीं है आपके मोबाइल में, तो फ्रेंड्स आप इसे डाउनलोड कर सकते हैं प्ले स्टोर से, और वहां पर फ्रेंड्स जाकर आपको डायरेक्टली jobrasta डॉट कॉम पर आना है। लिंक मैंने आपको डिस्क्रिप्शन में दे दिया है और वहां पर जाकर आप डिटेल्स को चेक करें। अगर आप एलिजिबल हैं, अप्लाई करना चाहते हैं मल्टीपल पोस्ट के लिए, तो आप इसमें मल्टीपल पोस्ट के लिए भी अप्लाई कर सकते हैं। आपको अप्लाई का लिंक यहाँ पर देखने को मिल जाता है। बात करते हैं फ्रेंड्स यहाँ पर इसके रजिस्ट्रेशन प्रोसेस के बारे में। तो सबसे पहले देखिए, अगर आप वन टाइम रजिस्ट्रेशन का ऑप्शन देख रहे हैं और आपने इसको पफिन ब्राउजर में भी अगर ओपन किया हुआ है और आप इस पर क्लिक करते हैं तो आपको एक मैसेज मिलता है, काइंडली यूज लैपटॉप या पीसी फॉर रजिस्ट्रेशन। तो आपको करना क्या है, आपको फ्रेंड्स यहाँ पर जो तीन डॉट मिलते हैं यहाँ पर जाना है और यहाँ से आपको रिक्वेस्ट डेस्कटॉप साइट का ऑप्शन क्लिक करना है। इसके बाद ये प्रोसेसिंग लेगा और आपके सामने यहाँ पर डेस्कटॉप साइट ओपन होगी, जिसमें आपको वन टाइम रजिस्ट्रेशन पर क्लिक करना होगा। अब ये क्लिक करने के बाद आपका जो ये फॉर्म है या रजिस्ट्रेशन पेज है ये ओपन हो जाएगा और मैं आपको यहाँ पर गाइड करूंगा क्या-क्या डिटेल्स आपको फिल करनी है मल्टीपल पोस्ट के लिए भी। सबसे पहले आपको यहाँ पर रजिस्ट्रेशन करना है, वन टाइम रजिस्ट्रेशन है, मतलब आपको एक बार ही रजिस्ट्रेशन करना है, चाहे आप एक पोस्ट के लिए आवेदन करें, दो करें, तीन करें या चार पोस्ट, जितनी भी पोस्ट के लिए आप आवेदन करना चाहें कर सकते हैं। बस आपको रजिस्ट्रेशन एक टाइम करना है, इसलिए आपको सबसे पहले रजिस्ट्रेशन प्रोसेस आपको कंप्लीट करनी ही होगी। तो आपको यहाँ पर देना है एप्लीकेंट नेम। तो यहाँ पर फ्रेंड्स देखिए, आपको सेक्शन मिलता है एप्लीकेंट नेम का, उसके बाद मिलता है फर्स्ट नेम, मिडिल नेम और सर नेम। तो फ्रेंड्स आपको सबसे पहले जो एप्लीकेंट नेम है इसमें आपका जो भी पूरा नाम है वो आप यहाँ पर मेंशन कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए, नेम की एंट्री करने के बाद आपको यहाँ ऑप्शन मिलता है फादर नेम का, उसके बाद आपको ऑप्शन मिलता है मदर नेम का। इसके बाद है आपका डीओबी सेक्शन, तो आपको इस कैलेंडर पर क्लिक करना है और आपका जो भी डेट ऑफ बर्थ है वो आप इस कैलेंडर के माध्यम से सेलेक्ट कर सकते हैं। इसके बाद है आपका जेंडर ऑप्शन, आपका मैरिटल स्टेटस ऑप्शन और आपकी नेशनलिटी ऑप्शन, ये आप अपने अकॉर्डिंग सेलेक्ट कर लेंगे। क्योंकि फ्रेंड्स मैंने आपको यहाँ पर लैंडस्केप मोड में इसको ओपन किया हुआ है, आपको पोर्ट्रेट मोड में ओपन करना है, जिससे आपको सारे ऑप्शंस एक साथ देखने को मिल जाएंगे और उसके बाद आप आराम से इस फॉर्म को फिल कर पाएंगे।
यहाँ पर है आपका एड्रेस सेक्शन, तो ये है आपका परमानेंट और इधर है आपका कॉरेस्पॉन्डेंस। तो आपका जो भी एड्रेस है एड्रेस लाइन वन टू में आपको लिखना है। इसके बाद आपका सिटी या विलेज, डिस्ट्रिक्ट, आप किस स्टेट के निवासी हैं, क्योंकि ये ऑल इंडिया वैकेंसी है तो कोई भी इसमें आवेदन कर सकता है। आपको आपका स्टेट और आपको पिन कोड देना है। यहाँ पर है फ्रेंड्स आपके देखिए सेम एज का, अगर आपका दोनों एड्रेस सेम है आप सेम एज पर क्लिक कर सकते हैं, अलग अलग है तो आप अलग अलग एंट्री भी कर सकते हैं। इसके बाद अपना मोबाइल नंबर, आपकी मेल आईडी आप देंगे और मेल आईडी एक्टिव होनी चाहिए, मोबाइल नंबर एक्टिव होना चाहिए, क्योंकि बाद में आपको मोबाइल नंबर या ईमेल आईडी जो है वेरीफाई भी करनी होगी। इसके बाद यहाँ पर है आपका आधार कार्ड नंबर। अगर आपके पास 12 डिजिट का आधार कार्ड नंबर है आप यहाँ पर उसको भी मेंशन करेंगे। यहाँ पर है लॉगिन आईडी। अब लॉगिन आईडी कैसी होनी चाहिए, तो लॉगिन आईडी कम से कम सिक्स कैरेक्टर की और मैक्सिमम पंद्रह कैरेक्टर की आपकी होनी चाहिए और ये अल्फा न्यूमेरिकल हो, मतलब यहाँ पर आपके अल्फाबेट्स भी हो ए से लेकर जेड तक और न्यूमेरिकल वैल्यू भी हो जीरो से लेकर नौ तक। तो आपको कुछ इस तरह से आपकी मेल आईडी, यहाँ पर जो लॉगिन आईडी है वो आपको बनानी होगी। तो फ्रेंड्स यहाँ पर जैसा आप देख रहे होंगे हमने एक लॉगिन आईडी बना ली है। उसके बाद आपको चेक पर क्लिक करना है। अगर ये जो आपकी लॉगिन आईडी अवेलेबल होगी तो आपको यहाँ पर शो कर जाएगी। ऐसे ही आपको कंफर्म करना है अपनी लॉगिन आईडी को और पासवर्ड आपको बनाना है। जैसा पासवर्ड हमने लॉगिन आईडी बनाई है ऐसे ही आपको पासवर्ड बनाना है। पासवर्ड आपका आठ से पंद्रह करेक्टर के बीच में होना चाहिए और ये भी आपका अल्फा न्यूमेरिकल होना चाहिए, मतलब अल्फाबेट और न्यूमेरिकल दोनों उस पासवर्ड में होने चाहिए। इसके बाद इस सिक्योरिटी कोड को फिल करके आपको यहाँ पर नेक्स्ट स्टेप पर क्लिक करना है। इसके बाद आपका जो रजिस्ट्रेशन प्रोसेस है वो कंप्लीट हो जाएगा और इस लॉगिन आईडी और इस पासवर्ड के साथ आप इसमें लॉगिन कर पाएंगे। लॉगिन करने के लिए फ्रेंड्स आपको लॉगिन का एक ऑप्शन मिलता है। यहाँ पर देखिए आपकी रजिस्ट्रेशन आईडी, आपका लॉगिन पासवर्ड और एक कैप्चा कोड डालकर आपको लॉगिन करना होगा। तो आप यहाँ पर अपनी जो भी लॉगिन आईडी एंड पासवर्ड है उसके साथ लॉगिन कर लेंगे। इसके बाद फ्रेंड्स आप अपने पोर्टल पर लॉगिन हो जाएंगे और इसके बाद फ्रेंड्स आपसे सबसे पहले आपकी जो मेल आईडी है वो वेरीफाई करवाएगा। मेल आईडी पर एक ओटीपी आएगी, वो ओटीपी आपको वेरीफाई करनी होगी। उसके बाद आपके सामने इस तरह का डैशबोर्ड ओपन हो जाएगा। यहाँ पर देखिए आपको पोस्ट का नाम मिल जाता है, अप्लाई का लिंक मिल जाता है और स्टेटस मिल जाता है। अब यहाँ पर देखिए मान लीजिए आपने किसी पोस्ट के लिए अप्लाई किया हुआ है तो आपको यहाँ पर देखिए क्लिक here और कंप्लीटेड का ऑप्शन मिलता है, साथ में आपको आपका रजिस्ट्रेशन नंबर भी मिलता है। मान लीजिए आप इसी पोस्ट में यहाँ पर सेकंड पोस्ट के लिए अप्लाई करते हैं तो सेम आप क्लिक here पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर प्रोसेसिंग है आपकी अंडर प्रोसेसिंग, मतलब जो ये फॉर्म है वो अभी अंडर प्रोसेसिंग है। आपको यहाँ पर पेमेंट करना है और उसके बाद ये फॉर्म भी कंप्लीट हो जाएगा। तो मैं यहाँ पर फ्रेंड्स से पहले ही दो पोस्ट के लिए अप्लाई कर चुका हूँ। ऐसे ही फ्रेंड्स आप चाहें मान लीजिए तीसरी पोस्ट के लिए भी अप्लाई करना चाहें तो आप तीसरी पोस्ट के लिए भी अप्लाई कर सकते हैं। इसके लिए आपको फ्रेंड्स करना क्या है, आपको नोटिफिकेशन को ध्यान से पढ़ना है। आप जिस भी पोस्ट के लिए एलिजिबल हैं, अप्लाई करना चाहते हैं, उसके लिए आप अप्लाई कर सकते हैं। जैसा मैंने आपको यहाँ पर दिखाया आप मल्टीपल पोस्ट के लिए भी अप्लाई कर पाएंगे अगर आप मल्टीपल पोस्ट के लिए यहाँ पर एलिजिबल हैं उस कंडीशन में। तो आपको सबसे पहले यहाँ पर उस पोस्ट को सेलेक्ट करना है।
और फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए आपके सामने जो पोस्ट कैटेगरी है वो ओपन हो जाएगी, आपको डिसिप्लिन का नाम मिल जाएगा। इसके बाद यहाँ पर है सब डिसिप्लिन, आप यहाँ से सब डिसिप्लिन सेलेक्ट कर सकते हैं। इसके बाद यहाँ पर फ्रेंड्स आपको सेम आपकी कैटेगरी सेलेक्ट करनी है, आपकी जनरल, एससी, एसटी, ओबीसी जो भी कैटेगरी है वो आप सेलेक्ट कर लेंगे। ओबीसी में नॉन क्रीमी लेयर में फ्रेंड्स आपको आपकी जो कास्ट का नाम है वो आपको देना होगा। जैसे ओबीसी है आपकी कैटेगरी, अब इसमें आपकी जो जाति है वो सैनी है, माली है, वो आप यहाँ पर जानकारी प्रोवाइड कर सकते हैं। इसके बाद नीचे है आपका डेट ऑफ इशू, आपका कास्ट सर्टिफिकेट कब इशू हुआ है और किसने इशू किया है, मतलब आपका जो कास्ट सर्टिफिकेट नंबर है वो क्या है वो आपको देना होगा। अगर आप एससी या एसटी कैंडिडेट हैं तो आपको यहाँ पर कास्ट सर्टिफिकेट डिटेल तो देनी ही है, साथ में फ्रेंड्स आपको यहाँ पर आपके बैंक अकाउंट डिटेल भी देनी होगी, जिसमें आप applicant name, account number, IFSC code, bank का नाम और ब्रांच नेम आप यहाँ पर मेंशन कर सकते हैं। अब ये चीज़ ध्यान रखिएगा क्योंकि फ्रेंड्स यहाँ पर एससी या एसटी के लिए जो ट्रेवलिंग अलाउंस है वो आपको दिया जाएगा, इसलिए यहाँ पर वही नाम होना चाहिए जो कि आप यहाँ पर इस नाम से फॉर्म को फिल कर रहे हैं और उसकी जानकारी आप यहाँ पर फिल कर सकते हैं। अगर आप यहाँ पर जनरल या ईडब्ल्यूएस कैंडिडेट हैं उस कंडीशन में आपको कोई भी ऑप्शन देखने को नहीं मिलता। इसके बाद है रिलीजन ऑप्शन, आपका रिलीजन जो है वो आप सेलेक्ट कर लेंगे। स्टेट ऑफ डोमिसाइल कौन सा है वो आपको यहाँ पर लिस्ट मिल जाएगी, आपके अकॉर्डिंग जो भी आपका स्टेट है वो आप यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हैं। इसके बाद अगर आप पीएच कैंडिडेट हैं तो आप यहाँ पर यस या नो कर सकते हैं। इसके बाद यहाँ पर है एक्स सर्विसमैन का ऑप्शन, अगर आप इसमें एप्लीकेबल हैं तो यस या नो कर सकते हैं। ऐसे ही स्पोर्ट्स पर्सन या फिर आपका जो डोमिसाइल है जम्मू एंड कश्मीर है इस टाइम के दौरान, तो आप यहाँ पर यस या नो कर पाएंगे। इन शॉर्ट फ्रेंड्स यहाँ पर जो भी आपका ऑप्शन आपका एप्लीकेबल है आप उसमें यस करेंगे, नहीं है तो आप इसमें नो कर सकते हैं। अब यहाँ आएगा क्वालिफिकेशन सेक्शन, तो देखिए एसएससी, एचएससी या अदर डिटेल्स, जो जो क्वालिफिकेशन आपसे उस पोस्ट के लिए मांगी गई है वो मैंडेटरी है फिल करना। सबसे पहले यहाँ पर जैसे बोर्ड का नाम है या फिर अपने स्कूल का नाम या कॉलेज का नाम भी आप यहाँ पर दे सकते हैं। तो आप चाहें तो अपने बोर्ड का नाम दीजिए, आप चाहें तो अपने स्कूल का, यूनिवर्सिटी का नाम दीजिए। यहाँ पर आपको देनी है परसेंटेज, तो फ्रेंड्स आपकी जो भी परसेंटेज है वो आप देंगे। और इसके बाद month and year of passing, मतलब आपने जो ये क्वालिफिकेशन है वो कब कंप्लीट की है वो आपको यहाँ पर आपका ईयर और उसके बाद मंथ आपको सेलेक्ट करना होगा। इसके बाद है एचएससी। अब एचएससी में फ्रेंड्स आपको यहाँ पर ऑप्शन सेलेक्ट करना है। इसके बाद सेम आपको बोर्ड का नाम आपको देना होगा, सेम आपको यहाँ पर परसेंटेज देनी है और उसके बाद आपने इसको कब पास आउट किया है ये आपको फिल करना है। तो यहाँ पर फ्रेंड्स ये चीज़ ध्यान रखिएगा, जो भी उस पोस्ट के लिए मांगा गया है वो कम से कम आपने कंप्लीट किया हो वो तो ही आप इसमें एलिजिबल होंगे अप्लाई करने के लिए। अब यहाँ पर अदर डिग्री का ऑप्शन है, तो आपके पास मान लीजिए बीटेक है, बीई है, बीए है, बीएससी है, उस पोस्ट के लिए जो भी क्वालिफिकेशन मांगी है आप उसका नाम लिख सकते हैं, सेम यूनिवर्सिटी का नाम, percentage and month and year passing आप यहां पर फिल कर देंगे। अब यहां पर है फोटोग्राफ एंड सिग्नेचर। अब फ्रेंड्स यहां पर ध्यान रखिएगा, जो भी फोटोग्राफ आप अपलोड करते हैं वो जेपीजी फॉर्मेट में होनी चाहिए, साथ में उस फोटो पर नाम और डेट ऑफ फोटो आपकी होनी जरूरी है। अगर आप ये अपलोड नहीं करते हैं तो हो सकता है आपका फॉर्म रिजेक्ट कर दिया जाए। जैसा कि इसकी नोटिफिकेशन में गाइडलाइन में बताया गया है, तो आपको यहाँ पर फोटो, जेपीजी फॉर्मेट में और फोटो के नीचे आपको बॉटम साइड में आपको फ्रेंड्स यहाँ पर जो नाम है और साथ में जो डेट ऑफ फोटो है वो आपको अपलोड करनी होगी उसी के साथ। तो आपको ब्राउज फाइल पर या चूज फाइल पर क्लिक करना है। जहां पर भी आपने फोटो अपलोड की हुई है, सेव की हुई है अपने मोबाइल में, वहां से आप चूज करके अपलोड कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स यहाँ पर आपको इस अपलोड फोटो वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है और उसके बाद आप यहाँ पर देखेंगे आपकी जो फोटो है वो यहाँ पर अपलोड हो जाएगी, आपको उसका प्रीव्यू देखने को मिल जाएगा। ऐसे ही चूज फाइल पर क्लिक करें और उसके बाद जहाँ पर भी आपके साइन आपके यहाँ पर हैं, आप जो भी साइन यहाँ पर देना चाहें उसको आप सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद अपलोड वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर आपका साइन भी आ जाएगा। बस यहाँ पर फोटो के लिए गाइडलाइन को फॉलो करें, पिक्सल की इतनी ज़्यादा जरूरत नहीं पड़ेगी, मेनली आपको साइज का ध्यान रखना है और फोटो में आपको जो भी यहाँ पर इंस्ट्रक्शन दिए गए हैं इंस्ट्रक्शंस को फॉलो करना है। और उसके बाद नीचे है आपका सेंटर ऑफ एग्जामिनेशन, तो आपको पहला सेंटर जो भी इनमें से चूज करना चाहें वो आप यहाँ से कर सकते हैं। तो आपको यहाँ पर ऑप्शन दिए गए हैं तीन सेंटर्स के, तो आपके जो भी तीन सेंटर आप लेना चाहें वो लीजिए। इसके बाद यहाँ से सेव एंड ड्राफ्ट कीजिए और उसके बाद नेक्स्ट स्टेप पर क्लिक आप कर सकते हैं। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए आपको नीचे आपको प्रीव्यू सेक्शन मिलेगा। अगर आप कोई एडिट करना चाहें तो डिटेल्स को एडिट कर सकते हैं, बैक जाकर बैक करके उसको सही कर सकते हैं। इसके बाद है डिक्लेरेशन ऑप्शन, तो यहाँ पर आपको डिक्लेयर करने हैं तो आप यहाँ पर यस कर सकते हैं। इसके बाद डिक्लेयर करके इसको यहाँ से आप सबमिट कर देंगे। सबमिट करने के बाद फ्रेंड्स आपका देखिए जो रजिस्ट्रेशन नंबर है वो आपको मिल जाएगा। इसके बाद फ्रेंड्स आप दोबारा से जो लॉगिन है वहां से आपको लॉगिन करना होगा और उसके बाद ही आपको आपका पेमेंट का ऑप्शन मिलेगा। तो पेमेंट का जो प्रोसीजर है वो मैं पहले वाले वीडियो में बता चुका हूं, तो यहां पर मैं आपको दोबारा से पेमेंट का प्रोसीजर नहीं बताऊंगा। बाकी आप किसी भी बैंक के credit card, debit card, net banking से अपने पेमेंट को कंफर्म कर सकते हैं। आपको बस फ्रेंड्स यहाँ पर दोबारा से लॉगिन करना है अपने register login ID and register login password के थ्रू और उसके बाद इस कैप्चा कोड को फिल करके आप लॉगिन कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स यहाँ पर लॉगिन करने के बाद आपके सामने देखिए दोबारा से जो ये पोस्ट है ये ओपन हो जाती हैं। आपने जैसे हमने इस फॉर्म के लिए अप्लाई किया तो ये भी कंप्लीटेड हो गया। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए आपका भी अंडर प्रोसेस है क्योंकि हमने यहाँ पर पेमेंट कंप्लीट नहीं किया है। इस वाले में हमने फॉर्म कंप्लीट कर दिया है तो ये भी कंप्लीट हो चुका है। तो इस तरह से आप मल्टीपल फॉर्म के लिए भी अप्लाई कर सकते हैं और आपका जो ये फॉर्म है वो कंप्लीटली सबमिट हो जाएगा। तो यहाँ पर फ्रेंड्स मैंने आपको सारी प्रोसेस बता दी है कैसे आप इसमें आवेदन कर सकते हैं और बाकी की जानकारी आप jobrasta डॉट कॉम पर जाकर चेक कर सकते हैं। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। और यहाँ पर अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया है, आप चाहते हैं ऐसे ही अपडेट्स आपको मिल सके तो लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर जरूर कीजिए। बाकी की जानकारी के लिए ऐसे ही बने रहिए हमारे साथ, देखते रहिए हमारा YouTube channel. And last thanks for watching.